नमस्कार, Glibs डॉट इन में आपका स्वागत है। सीबीएसई के स्टूडेंट्स के लिए एक राहत भरी खबर है। उन्हें अब गणित का पेपर दोबारा नहीं देना होगा। सीबीएसई के एक सूत्र ने यह जानकारी दी है। ये भी कहा जा रहा है कि सीबीएसई इसकी आधिकारिक घोषणा आज कर सकती है। एक अंग्रेजी अखबार की खबर के अनुसार एक अधिकारी ने कहा है, यह फैसला आंसर शीट के मूल्यांकन और विश्लेषण करने के बाद लिया गया है, जिसमें लीक का कोई प्रभाव नहीं पाया गया है। यह खबर 1.7 मिलियन स्टूडेंट्स के लिए एक राहत भरी खबर हो सकती है, जिन्होंने 28 मार्च को परीक्षा दी थी। दरअसल बोर्ड ने जब से 12वीं और 10वीं की परीक्षा दोबारा लेने के लिए कहा, तब से बोर्ड को स्टूडेंट्स और उनके अभिभावकों की तरफ से विरोध का सामना करना पड़ रहा था। आपको बता दें कि सीबीएसई की ओर से 12वीं बोर्ड का अर्थशास्त्र और 10वीं बोर्ड का गणित का पेपर लीक होने की वजह से रद्द कर दिया गया था। इसके साथ ही परीक्षा दोबारा करवाने का फैसला किया गया। 26 मार्च को सोशल मीडिया में सीबीएसई 10वीं के गणित के पेपर की तस्वीरें सोशल मीडिया में वायरल हो गई थी। 12वीं क्लास सीबीएसई का अर्थशास्त्र का पेपर दोबारा 25 अप्रैल को आयोजित किया जाएगा। बोर्ड ने 10वीं के दोबारा पेपर की तारीख का ऐलान अभी तक नहीं किया है। इससे पहले खबरें आ रही थी कि पेपर जुलाई में हो सकता है।
For more information, log on to www.glibs.in.